नमस्कार, आज तक AI के स्पोर्ट्स बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आज हम जानेंगे कि आखिर क्या वजह है, जो प्रैक्टिस मैचों को टीमे या खिलाडी गंभीरता से नहीं लेते हैं। ICC के हर बड़े इवेंट से पहले वार्मप मैच का आयोजन होता है। इसका सबसे बड़ा मकसद टीमों के लिए हालात समझना होता है। टीमें उस हालात में खिलाडियों के प्रदर्शन को भापने की कोशिश करती हैं, लेकिन वर्ल्ड कप 2023 के वार्मप मैचों को लेकर टीमों में वैसी गंभीरता नहीं दिखाई दी, जिसकी उम्मीद की जा रही थी। भारतिय कप्तान रोहित शर्मा ने तो वार्मप मैच को लेकर ये तक कह दिया कि हमारे लिए यहां हासिल करने को कुछ नहीं है। ये सिर्फ आपचारिकता ही है। वार्मप मैचों की जरूरत क्यों है आईए ये जानते हैं। इसकी जरूरत इसलिए है ताकि खिलाड़ी अपनी लए को हासिल कर सके। उदाहरण के तौर पर रविचंदरन अश्विन को ही ले लीजिए। भारतिय टीम अच्छी लए में है। पिछले महीने ही एशिया कप जीता। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज को भी अपने नाम किया लेकिन रविचंदरन अश्विन के पास वंडे की मैच प्रैक्टिस नहीं है। अश्विन ने पिछले 6 साल में सिर्फ 4 वंडे खेले हैं। श्रेयस अईयर और केयल राहुल ने चोट से वापसी के बाद अच्छा फॉर्म दिखाया है लेकिन अभी भी उन्हें काफी मैच प्रैक्टिस की जरूरत है। अभ्यास मैच में खेलने स वर्ल्ड कप से पहले लगातार बैटिंग करने से ये खिलाडी बेहतर लय में हो सकते थे। वर्ल्ड कप के प्रैक्टिस या वाउम अप मैच को सीरियसली नहीं लेने के कई कारण है। दरसल इन मैचों का रिकॉर्ड इंटरनेशनल क्रिकेट में नहीं जुड़ता। मैच क वर्ल्ड कप से पहले कोई भी टीम नहीं चाहेगी कि उसका प्रमुक खिलाडी चोटिल हो जाए। खास कर तेज गेंद बाज. सभी का लक्ष्य खिलाडियों को चोट से बचाना होता है। यहीं वजह है कि महत्वपूर्ण खिलाडियों को कम ही मैदान पर उतारा जाता है। इन्हीं वजहों से कोई भी टीम या खिलाडी वाम अप मैच को ज्यादा गंभीरता से नहीं लेते हैं। आज तक AI के स्पोर्